पुरानी रंजिस्त के चलते हुई हत्या पुलिस ने किया मामला दर्ज हत्या के आरूपी को किया पुलिस ने गरपतार भेजा जेल देहाद थाना छेत गया अंतगत राजेंद नगर की घटना SDOP ने किया घटना इस्तल का नरीक्षण जी हाँ गंजवासोदा थाना छेत्र के अंतरगत राजेंद नगर जिर्लूड पर बच्चों को खेलने को लेकर दो पड़ोसियों में आपसमें विवाद हो गया सूत्रों की माने तो दोनों परिवारों में पुरानी किसी विवाद को लेकर रंजिस चल रही थी दो पड़ोसियों के जगडे में रोशन पुत्र हरी सिंग कुसबा पर नाराइन कुसबा और उनके बेटे दोरा चाकू से मार पीट की गई जिसमें रोशन पूरी तरह घायल हो गए जिन्हें उपचार के लिए बिदिसा रेफर किया गया जहां उपचार के दोरान उनकी मृत्ति हो गई देहाद थानव पुलिस ने आरोपी नाराइन को गरपतार कर जेल भीज दिया है उक्ति प्रकण में छेत्र के अनुविवागी अधिकारी पुलिस भारत भूशन शर्मा ने घटना स्तलका निरिक्षण किया एबं पीडित परिवार से बाचित कर पूरे मामले में बारी की स चानवीन की देहाद पुलिस द्वारा मर्ग कायम कर आंगे की कारवाई की जा रही है गंजवासोदा से एलन चौवे की एक यपोर्ट कुस्वा परिवार आसपास देते थे बीच में चार मकान थे इसमें कुस्वा पक्ष के बीच में बच्चों पर से माल्पीट पर से लेके चाभू बज़ी की कहतना हो लिए वेधानिक कारवाई की जाए आ रोपी को इनों ने हिरासरप ने लिया है बागी दोनों पक्षों वेख्टी गाहल है जो उपचार रहती है एक्षन पैले ही लिए गया है इमिजेट एक्षन लिए गया है उसको आमने आस्पिटल में उपचार के दो रहने यह समय का मिलम हो जाता है और इसमें किसी का वो कुछ नहीं है तो समय के हिसाब से ही वेधानिक कारवाई की